नमस्ते, आज फिर इस Hello Diabetes सीरीज़ में एक बहुत सेंसिटिव टॉपिक है जिस पर हम बात करना चाहेंगे। आजकल आप देखेंगे कि भारत देश में ही नहीं पूरे विश्व में यंग लोगों को बहुत Diabetes हो रहा है और यह जो Diabetes है ये बाईस, बीस, पच्चीस साल की उम्र से लेकर तो पैंतीस साल की उम्र और चालीस साल की उम्र में, यानी पच्चीस से चालीस के बीच में बहुत सारे लोगों को Diabetes हो रहा है और ये एक बड़ा चिंता का विषय है। एक ज़माने में एवरेज जो एज रहती थी Diabetes की, आज से दस साल या बीस साल पहले, वो रहती थी पचपन, साठ, पैंसठ एवरेज एज। आज की तारीख में एवरेज एज है चालीस, बयालीस ऐसी हो गई है और यंग लोगों को भी मधुमेह हो रहा है और उसका बहुत सारा कारण है। एक फिजिकल इनएक्टिविटी है या आ, खाने पीने का गड़बड़ है, मोटापा है। तो जब हम मोटापे की बात कर रहे हैं तो उसमें महिलाएं और लड़कियां भी अछूती नहीं हैं। तो ओवरऑल पूरे विश्व में यंग गर्ल्स लोगों को भी ओवरवेट और ओबेसिटी हो रहा है। तो एक पहला रीज़न कि मोटापा बढ़ रहा है। दूसरा रीज़न, पहले एक ज़माने में महिलाओं की शादी खास खासकर भारत देश में बीस पच्चीस, बीस बाईस तक हो जाती थी। बच्चा होने का भी जो कार्यक्रम है वो पूरा छब्बीस सत्ताईस तक ख़त्म हो जाता था। परंतु आज की तारीख में बच्चों की शादियां लेट हो रही हैं करियर के कारण या दूसरे और कारणों से। बच्चियां लेट शादी हो रही है और शादी के बाद फिर उनका जो चाइल्ड बेयरिंग का जो प्रोग्राम है, बच्चे वाला जो कार्यक्रम है, वह और पोस्टपोन हो रहा है। तो ऑन एन एवरेज वो अट्ठाईस, उनतीस, तीस और कई बार तीस को क्रॉस हो जाता है। तो इस तरह से Diabetes की उम्र कम हो रही है और चाइल्ड बियरिंग एज या pregnancy की एज बढ़ रही है और इसीलिए this is a mismatch. So now you are getting more and more young girls getting married late, trying to go for conception late and also have diabetes or obesity, and that is why you have infertility as a very big problem here. तो Diabetes है तो उसमें क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकते हैं आपको, उस टॉपिक में हम यदि बात करें तो सबसे पहले एक इनफर्टिलिटी कॉमन है, पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिसीज उसके कारण भी मोटापे के कारण हो सकता है और उसमें भी इंसुलिन रेजिस्टेंस होता है और उसके कारण भी Diabetes होने की संभावना हो सकती है। और जिन लोगों को Diabetes पहले से हो गया हो, खासकर I am talking about type two diabetes, उसी तरह दूसरा होता है टाइप वन Diabetes. जब ये लड़कियां जिनको बचपन से Diabetes है, जब वो मैरिज होती है उनकी, तो बच्चे के समय में हमने कौन-कौन सी, कौन-कौन सी सहूलियत बरतना और क्या करना, जिसको हम लोग बोलते हैं प्री कंसेप्शन केयर। तो सबसे पहले यदि आपको Diabetes है तो आप जब pregnancy का प्लान करते हैं तो पहले आप डॉक्टर से परमिशन लीजिए। डॉक्टर की परमिशन के बगैर आपने pregnancy नहीं रखना है। अब परमिशन क्यों लगती है कि आपका जिस दिन आपका कंसेप्शन होगा उससे छः से आठ हफ्ते बाद, पाँच छः हफ्ते बाद आपको समझेगा कि आप प्रेग्नेंट हो गए, परंतु उस पीरियड में यदि आपका शुगर ज़्यादा रहा या ऐसी गोलियां या दवाइयां चालू रही जो pregnancy के लिए सुरक्षित नहीं है, तो वो बच्चे में उन गोलियों का या उन दवाइयों का असर जा सकता है। चाहे वो ब्लड प्रेशर की दवाइयाँ हों, चाहे वो कोलेस्ट्रॉल की दवाइयाँ हों, चाहे वो diabetes की गोलियाँ हों, इनके साइड इफ़ेक्ट बच्चे पर हो सकते हैं। तो पहले इन दवाइयों का हमको विड्रॉ करना पड़ता है, उसके बाद आपको इंसुलिन पर शिफ्ट करना पड़ता है, शुगर को नब्बे और एक सौ बीस पर लाना पड़ता है, H B A one C six के नीचे लाना पड़ता है, साढ़े छः के अंदर लाना पड़ता है। उसके बाद डॉक्टर आपको फिट करता है कि जैसे सर्जरी के लिए फिटनेस रहता है ना, उसी तरह आपको अब आप pregnancy के लिए फिट हो। और आपको ये भी देखना है कि उस समय आँख में कोई कॉम्प्लिकेशन तो नहीं है, किडनी में कोई कॉम्प्लिकेशन तो नहीं है, ब्लड प्रेशर तो नहीं है, ब्लड प्रेशर की कोई गोलियां तो नहीं है, आपको आ, आ, दूसरा कोई और एसोसिएटेड कॉम्प्लिकेशन diabetes का तो नहीं है, उन सब का चेक किया जाता है। तो pre conception counselling and pre conception care her known type one and type two diabetes के लिए ज़रूरी है। गलती से भी आप एक्सीडेंटल pregnancy करके मत आ जाना, और ये बहुत कॉमनली होता है। नब्बे प्रतिशत प्रेगनेंसीज आर एक्सीडेंटल, और आप डॉक्टर के पास जाते हो मुंह नीचा करके, साहब गलती से हो गया। ये जो गलती से हो जाने वाली pregnancy है ये मधुमेह में घातक हो सकती है बच्चे के लिए, और ये भी हो सकता है कि आपका शुगर बहुत ज़्यादा है, तो ऐसे में डॉक्टर आपको वार्न कर सकते हैं कि ये बच्चे में डिफेक्ट होने की संभावना बाकी लोगों की तुलना में ज़्यादा है। इसीलिए प्री कंसेप्शन केयर हर ऐसी महिला जो चाइल्ड बेयरिंग एज की है उसको ज़रूरी है, जो अपने डॉक्टर से हमने कंफर्म करना अनिवार्य है। तो with this message I stop here today. Thank you, thank you very much. Nice meeting you again.